हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज का इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं open source project क्या है। जैसे कि Android studio का कोई project है, ओपन सोर्स है, या फिर कोई सॉफ्टवेयर है ओपन सोर्स, तो ये ओपन सोर्स क्या है, open source project, हम इस विषय में इस video में बात करेंगे। तो दोस्तों आप इस video को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, Aauraparti यूट्यूब चैनल में आप सभी को ढेर सारा बहुत सारा स्वागत है। मेरा नाम है गोपाल। तो चलिए दोस्तों आज का इस video को स्टार्ट मारते हैं। दोस्तों open source project या फिर ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है ना, हम यहाँ पे सॉफ्टवेयर के बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाते हैं तो हम एंड्रॉयड के बारे में बात करेंगे। जैसे कि कोई भी एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन का सोर्स कोड वो ओपन सोर्स है, ठीक है, ओपन सोर्स है मतलब फ्री है, सबके लिए अवेलेबल है। सोर्स कोड क्या होता है दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको मालूम नहीं है तो। सोर्स कोड एक लैंग्वेज होता है एप्लीकेशन को बनाने के लिए, जावा या फिर एक्सएमएल, और भी बहुत सारे लैंग्वेज है, एचटीएमएल या फिर सी सी प्लस प्लस, बहुत सारे लैंग्वेज है, लेकिन हम यहाँ पे सिर्फ एंड्रॉयड के बारे में ही बात करेंगे, ठीक है दोस्तों। एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाने के लिए एक्सएमएल जावा लैंग्वेज का ज़रूरत पड़ता है। और जो सॉफ्टवेयर है Android studio, Android studio के बारे में आप सबको पता होगा, वहाँ पे एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाया जाता है। Android studio एक सॉफ्टवेयर है, ठीक है, और वहाँ पे आप एप्लीकेशन बना सकते हैं, एंड्रॉयड एप्लीकेशन बना सकते हैं। और वहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा जावा कोड जो है, कोडिंग करना पड़ेगा। कोडिंग करने के बाद आपको रन करके एक एप्लीकेशन बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों जो कोडिंग किया जाता है वो कोडिंग सिर्फ हम लोगों के लिए समझने के लिए है। जो हम लोग कोडिंग करते हैं ना, वो सिर्फ हम लोग जो कोडिंग कर रहा है उसको समझने के लिए है, मतलब इंसान को समझने के लिए वो कोडिंग लैंग्वेज में बनाया गया है। लेकिन दोस्तों जो कंप्यूटर है उसके लिए अलग है, वो उस लैंग्वेज को समझ नहीं पाएगा। आ, उनके लिए बाइनरी कोड zero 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 one zero one zero इस तरह का कोड रहता है जो कंप्यूटर लैंग्वेज में उसको कन्वर्ट करके समझता है। वो एक अलग प्रोसेस है, मैं आपको थोड़ा सा बता दिया अगर आपको जानकारी नहीं था तो, ठीक है। तो जो सोर्स कोड होता है, सोर्स कोड एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनता है जो कोडिंग करके, वो सोर्स कोड प्राइवेट होता है और ओपन सोर्स होता, होता है, है बहुत सारे एप्लीकेशन, बहुत सारे सॉफ्टवेयर है वो ओपन सोर्स है। दोस्तों ओपन सोर्स है मतलब ओपन है। अगर किसी ने एक एप्लीकेशन बनाया या फिर एक सॉफ्टवेयर बनाया, एंड्रॉयड का स्टूडियो में एक project बनाया, एक एप्लीकेशन का project बनाया, जैसे कि दोस्तों ओपन ब्लॉक्स बताया गया है, ओपन सोर्स है। ओपन ब्लॉक्स के बारे में आपको पता होगा, है ना, अगर अगर आप मेरा वीडियोस देखते हैं तो आ, वो एक एप्लीकेशन है जिसकी मदद से हम लोग ब्लॉक्स की मदद से एप्लीकेशन बना सकते हैं। तो बताया जा रहा है वो एप्लीकेशन ओपन सोर्स है, मतलब उसका सोर्स कोड सबके लिए अवेलेबल है। आप भी उसका सोर्स कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं भी कर सकता हूँ, सबके लिए ओपन है।
Open source project का मतलब है अगर कोई भी सोर्स कोड सबके लिए फ्री है, आप भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं भी इस्तेमाल कर सकता हूँ, उसको edit कर सकता हूँ, उसको मॉडिफाई कर सकता हूँ अपने तरीके से। और दोस्तों आप उसको Play Store पर भी publish कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको थोड़ा सा ज़्यादा मॉडिफाई करना पड़ेगा, ज़्यादा edit करना पड़ेगा। अगर कोई भी project open source है, कोई भी Android studio का जो एप्लीकेशन बनाने का जो project है, project file, अगर वो open source है तो आप उसको बहुत ज़्यादा आपको मॉडिफाई करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा आपको edit करना पड़ेगा। उसके बाद आप उसको Play Store में publish कर सकते हैं। अगर आप बस सिंपल से आप project को download किया, उसको थोड़ा बहुत नाम नाम पैकेज नेम चेंज करके Play Store में publish कर देंगे तो आपको कॉपीराइट बा आपको नहीं होगा, ठीक है। तो दोस्तों आप उसको edit करके, open source का मतलब है दोस्तों सबके लिए फ्री है, अवेलेबल है, हर कोई उसका इस्तेमाल कर सकता है, उसको मॉडिफाई कर सकता है, उसको edit कर सकता है अपने मर्जी से, उसको और भी एडवांस बना सकता है, ठीक है। और दोस्तों अगर आप उसको Play Store में publish करना चाहते हैं तो आपको बहुत बहुत ज़्यादा edit करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा चेंजेस करना पड़ेगा, ठीक है। मैं बस आपको ये बता दिया जानकारी के लिए, क्योंकि फिर आप लोग comment करके बता बताओगे जो भाई क्या open source project को हम edit करके Play Store पर publish कर सकते हैं? हाँ जी कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा आपको edit करना पड़ेगा, मॉडिफाई करना पड़ेगा, उसके बाद जाके आप उसको Play Store पर publish कर सकते हैं। तो ओपन ब्लॉक्स जो project है, जो एप्लीकेशन है, open source होने वाला है दोस्तों, हाँ ठीक है। इस विषय में मेरे को एक कमेंट आया था तो इसीलिए मैं ये video बनाया, नहीं तो नहीं बनाता। ठीक है दोस्तों, मेरे को लगा शायद आप लोगों को पता नहीं होगा। दोस्तों Play Store पर आपने देखा होगा बहुत सारे एप्लीकेशन है जो सेम तरह का है, हाँ ठीक है। और भी बहुत सारे मेरे को नाम मैं भूल गया है, बहुत सारे सॉफ्टवेयर है जो open source है। Play Store पे आप देखेंगे तो सेम डिजाइन का, सेम तरह का एप्लीकेशन बहुत सारे हैं, ठीक है। तो वो open source project को download करके, हाँ उसमें आप एडमॉब का ऐड भी लगा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। एडमॉब का ऐड लगा दिया, थोड़ा सा edit वेडिट करके Play Store पर publish कर दिया। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको इस video में पता चल गया होगा जो open source क्या होता है, open source project. दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको हमारा ये video अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, कोई भी सवाल या कोई भी क्वेश्चन है तो आप नीचे comment कर दीजिए और इस video को शेयर कर दीजिए अपना दोस्त फ्रेंड सभी के पास। अगर आपने अभी तक भी हमारे channel को SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE कर लीजिए, घंटी बटन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि जब भी मैं कोई नया video अपलोड करूंगा तो तुरंत ही आपके मोबाइल में notification आ जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में दोस्तों, अभी के लिए इतना ही, बाय बाय।